आपको नजम नहीं आ रही हवा बदली होई यह जो लोग खड़े हुए हैं यह बिर्यानी पवे वाले नहीं हैं यह स्कूल के मास्टर से गाओ के परदान से गाओ के करमचारी से यह जो अधिकारी उनको ठेका नहीं दिया गया है को उनको लेकर आओ यह जो अवाम आई है दरा दिया गया है कि हमारे पास ED और CBI है आपको हमारे पास जेल बहुत बड़ी है आपके चैनल बंद कर दिये जाएंगे इन भाईयों को भी अपने जेलल बचाने हैं पर आपको मानना होगा सरदार भगत सिंग की तरह ना जाने कितने हुआ अब इराहुल गांदी जी के पीछे निकल चुके है कि देश को बचाना है ना योगी की जेल हमें पीछे अटा सकती है ना योगी की ED ना CBI हमें हटा सकती है हवा तो ऐसी चल रही है कि यह देखते रह जाएंगे कि हवा कौन सी चली है अगर मैं बता दूँ आपको तो दिखा देना पर मुझे डल लगत अगरी का भारत जोड़ो नायात्रा उत्तर परदेश के संगम नगरी यानि पर्यागराज में पहुंच चुकी है पर्यागराज वही जो हमारे देश के प्रथम परदानमंत्री पंडित जवारला नहरुशाप भुलपूर से सांसद मने थे उसी हम लोग सभाद छेत्र के प पर्यागराज में पहुंचे क्या लग रहा है किया माहल महाल देखें प्रदानमंत्री बने इसना अंहे सरकार धा इसको ऊकाड़ फेंगा लेकिन क्या लग रहा है यहां तो भाज़पा दावा कर रही है असी में असी हम जीत रहे उत्तर प्रदेश से नहीं भाज़पा बोलने को तो बोल दी है 400 पार क्या हो 40 पार हमें लगता नहीं आएंगे क्या लग रहा है सर राहूल गांदी लाबाद पहुचे है कुछ माहूल बदलेगा लोग सो हमें माहूल नहीं बदलेगा इसमें घबराहट साथ बता रही है कि वो पूरी तरीके से उनको विश्वास हो गया है कि हम चुनाव अब इस बात जीत नहीं रहे हैं इसलिए वो तमाम EDC लेकर जो इनके फंटल बना दिये हैं जो हमाई सरकाई संस्थाएं थी उनको ये फंटल बना का इस्तिमाल कर रहे हैं और ये विपच्छ के नेताओं के उपर EDCBI लगा का डरा धमका के अपने पार्टी में सामिल करा रहे हैं जिससे ये साब जाहिर हो रहा है कि ये पूरी तरीके से डर चुके हैं और इनको विश्वास हो गया है कि अब हम इस बार आ नहीं रहे हैं इसलिए अंतिम प्रयास कर रहे हैं कि उसमें कुछ इजद बचाने के लिए विपच्छ में बैटने के लिए कि इनके पास कुछ सीट आ जाए लेकिन भाजपात क्यारी अपकी बार फिर से मोधी सरकार चार सो पार होने जा रहा है हम आपको बता दिये हैं यह चार सो पार नहीं यह मुश्किल से पचास सीट डाग जाए तो मैं वानूंगा कि यह मतलब कुछ अपनी इजद बचा लिए तर्सक्रामरान होगा पचास सीट कोई पधामंतरी बनने का तो प्रसन ही नहीं है अब हम बता रहे हैं अपने अपने संस्तिछेत हो सकता है बच जाए आप क्या चाहते राहुल गांदी परधान मंत्री बने या मोदी जी हम लोग तो राश्ट्री राहुल गाधी जी जिनका विजन पूरे देश को लेकर है जो इतने अन्भवी नेता है कि माली जी करोना से पहले पेडिक्ट किये थे उसका आप लोग जानत कि पेडियों को बंद करने की सिती आ गई है तो राहुल गांदी जी बहुत दुदर्सी है इनके तरफ फरजी डिग्री नहीं रखे है कि यह डिग्री जब मांगा जाएगा तो यह कहेंगे भीया हमारी इंविश्टी का पता नहीं है वो तो सीना तान के बता रहा है कि हम व खड़े हुए हैं यह बिर्याने वाले नहीं है यह स्कूल के मास्टर से गाऊं के परतान से गाऊं के करमचारी से जो अधिकारी उनको ठेका नहीं दिया गया है उनको लेकर आओ यह जो आवाम आये खुद अपनी मर्जी से आई आप कह रहे हवाँ बदलेगी यह तो आप ह गया है कि हमारे पास ED और CBI है हाँ हमारे पास जेल बहुत बड़ी है आपके चैनल बंद कर दिये जाएंगे इन भाईयों को भी अपने जेलल बचाने है पर आपको मानना होगा सरदार बगत सिंग की तरह ना जाने कितने हुआ अब इराहुल गांदी जी के पीछे निकल च चली है अगर मैं बता दूँ आपको तो दिखा देना पर मुझे ड़ लगता है कहीं मुझे पाकिस्तानी घोसित ना करते हैं पर मैं भारतिय हूं मेरे दादाने इस देश को आजात कराने के लिए हिस्सा लिया था जंग मैं मैं स्वातनता सैनाली का पोता हूं इसलिए सच् करने दी ना बोट मांगने दिया वाकी जनता ने कहा कि यहां नफुरत का जहर घोनने वाले हिंदो मुस्लिम करने वाले भारत पाकिस्तान करने वालों को नहीं अब अच्छे आदमी को लाना है और निर्दलियों को 101 सीर्दे कर उन्होंने पहुमत देने का काम किया है मेरे जायो इसलिए यहां कि जनता यह कहने कांग्रेस में कुछ नहीं कांग्रेस में सब चले गए औरे मैं यह कह रहा हूं यह ऊज़ड़ा कर रहे थे वह भागते नजर आ रहे हैं क्योंक्य जमन में जो था वो बीजेपी के माइंडेट राजमी थे वो जा रहे हैं अब जी तो छोड़ने वाले हैं माजबर्देश के पूर मुकमंद्री आप लोग शुरिए अब हुआ है और कोई चला भी जाएगा तो कांग्रेश में कोई फरक नहीं पड़ेगा अच्छी दिसी बा पेपर लीक हो जाता है कभी उनके उपर लाठी बरसाई जाती हैं बरतिया समय से नहीं आती है तो एकदम ऊट के मुँमें जीरा टाइप आती हैं पांच शेयर बरती आ गई दोहजार बरती आ गई इस तरह से इस दिर राहुल गंदी से पूरी टीम राहुल गंदी से सामको मीटिंग है उनसे बात करेंगे अपने मुद्दों को रखेंगे और प्रतियों की चात्रों की पूरी आवाज को उन तक पहुचाएंगे सबका साथ सबका विकासी वाओ को नोकरी हम दे रहे हैं मोदी जी तो दस साल से कह रही है कि युवाओं को भाजपा के कहने पर आप कह रही हो भाजपा के यह डर है इसलिए हमारी पार्टी के जो एकाउंट से उनको सीज किया जा रहा है और हमारे लोगों को जेलों में डाला जा रहा है उनको रोका जा रहा है यह उस चीज का डर का नतीजा है नग्वार आप 24 त offers में मोधी जी तिसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगा या बदला होगा नई देखिए जिस तरीके से मोधी जी डरे हुए है निटीज को तोड़ना फिर हेम Kingdom बें सुरें जी को पर्षान करना लालू जी को परेशान और। रहा हो सकता वह बनारशस से बिल्कुल बिल्कुल की जनता जनातर मन बना लिया है कि मोधी जी को बनारश से उख़ाड़ देखना उनकी अपदाल गलने वाली नहीं है अच्छा क्या कहा रहा है चुछा भाजपा मतलब 17 गुणों सरी युक्त भाजपा पार्टी जुम्ले बाद जूटा कप्ती चोर धोके बाद बहिमान रर्वा भणवा सादू सरनासिक किन्नर मौर्वी बलतकारी समझें ना बहर रूपिया यह भाजपा का रूप है रास्टवादी पाटी है ना रास्टवादी नहीं अच्छे दिन अगर आए तुसे दो के आए हैं और बाकी देश में तो सक्सक्ता ना सही हुआ है लड़के बेरुजगा लड़के आत्महत्ता कर रहे हैं ना जाने कितने के अगनिवीर ठमहा दिया गया है एक विजेपी की स्कीम है सथ हैं पूराइसे काफ़यों कता हूं भाहर के दरसल हम आपको बता देना चाहते हैं यह हर एक मुद्दे पर चाहे युवा हो गया चाहे रोजगार पाने वाले हमाई साथी हो गए किसान हो गए या महिला हो गई या फिन जो मेहनत का हम यह बता देने मनरेगा में यह उसका बजट कम कर दिये चुकि यह कांग्रेस स्कीम ल में आम जनता को लाब पहुचाया तो इसको बंद कर नहीं सकते हैं लेकिन उसका बजट कम कर दिये देली वेसे आदमी जो रोज कमाता खाता है उसको अगर 120 दिन का घर में काम मिल गया तो बताईए अगर वो काम मिल गया तो वेचारे के घर की सिती तो कुछ चलने वाली थ आममेयर करते हैं मीडिया जो इनके जो गोधी मीडिया हम लोग कितनी बाल बालसन से यह गोधी गोधी एंकर जहाते हैं तो भागाने का कूळने का काम करते ह। चुकि यह दिन रात पेरते रहते हैं यह जो में इस्टिम मीडिया में आपको कहीं कोई किसान नहीं दिखेगा कोई बिरोजगार नहीं दिखेगा कोई रोजगार मांगने वाला नहीं दिखेगा इस समय अगर यह अगनी भीर योजना लाएं हैं सबसे फ्लाप सेना के रिटा परिवाँ के साथ कितना बड़ा कुछ हारा घात होगा कि उसको सहीद का दरजा तक न मिले गरीब अंचल से आने वाले अगर साथियों के साथ इस तरगा अन्या होगा तो बताईए आप कैसे कर रहे हैं कि सरकार आई रिपीट कैसे करेगी तो अभी हम इलहाबाद में और हमारे साथ तमाम लोग थे तमाम लोगों से हमने बातशीत किया इस वीडियो के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल से नहीं जूरे तो सस्क्राइब करके जूर जाए धन्यवाद